हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं खिलाव भारतिय जंता पाटी जिला सिरोही ने प्रदेश व्यापी आभान पर सोमवान को शहर में जन आक्रोश रैली निकाल कर कलेक्टरेट के बाहर प्रदर्शन कर भाजपा नेताओं ने प्रदर्शन की कॉंवेस सरकार को जम कर कोसा जन आक्रोश रैली में मुख्य बक्ता भाजपा पूर्व प्रदेश अद्यक्ष एवं पूर्व मंत्री समाच कल्यान विभाक राजसान सरकार अरुन चतरवेदी ने सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ हल्ला बोलते हुए सरकार को प्रदेश के विकास को नजर अंदास कर केवल अपने जगडों को निप्टाने एवं जनवादों को कर सत्ता में काबिच हुए उनको भुला देने के आरोप जुड़े उन्होंने कहा कि राजसान की कॉंगरेस सरकार ने भष्टाचार, रिष्टा खोरी, कमीशन खोरी, ताना शाही, समराच इस्तापित किया है तीन सालों में राजसान कॉंगरेस की कुनीतियों के कारण महिला अपराद में प्रदम स्तान पर आ चुका है S.C.S.T. बरत्य चारों में तीसरे नंबर पर आ चुका है कानून विवस्ता राजसान में पूरी तरहा चौपट हो चुकी है सन्विदा कर्मी कई महिनों से आंदोलन रख है राजसान सरकार सुन नहीं रही भाजपा सरकार की जनक लियानकारी योजना को बंद करके सरकार खुश हो रही है जिस जनता में भैंकर आक्रोश है कॉंग्रेस सरकार सत्ता में आने के बाद प्रदेश की जनता से किये वादों को नजल अंदास किया है प्रदेश की सरकार कर्ज माफी को भूल गई जिसका जवाब प्रदेश की जनता आने वाले 2023 के चुनावों में दे दीगी चत्रवेदी ने कहा कि संपूर्ण भारत में सबसे महंगी बिजली राजसान में है आज राजसान में आपरादिक कती वीदियों के साथ ही दलितों पर अत्याचार सरकारी भरतियों में भरष्टाचार प्रदेश अग्रणी भूमिका में है और कहा कि राजस सरकार सत्ता में आने के बाद प्रदेश का विकास रुक गया है पिछली भाजबा सरकार ने स्टेट हाइवेट टोल मुक्त किये थे लेकिन जैसे ही कॉंग्रेस सरकार सत्ता में आई तो टोल शुरू करके प्रदेश की जनता के साथ छलावा किया उन्होंने सरकार को घेरते वे कहा कि कॉंग्रेस सरकार के तीन वर्ष पूर्ण होने पर बड़े बड़े पोस्टर कारिक्रम व आयजनों के माध्यम से बे मिसाल बता रहे हैं और विकास की बाते कर रहे हैं लेकिन हकीकत में इन तीन सालों में विकास नहीं प्रदेश का विनाश हुआ है उन्होंने सरकार पर सवाल उठाते वे कहा कि जो भूली भाली जनता से गर्द चुनावों में जो बादे किये थे उन वायदों का क्या हुआ पेट्रोल पर बिजली राजिस्तान में ही महंगा क्यों है चुनाव के समय बिजली नहीं बढ़ाने वा किसानों के कर्द माफिका क्या हुआ कहा है युवाओं को नौकरी कितने युवा बेरोजगार के खाते में तीन हजार का भत्ता डाला है कितनी महिलाओं को इंसाफ मिला है ऐसे कई सवाल है जो आज जनता पूछ रही है तो उधर पूर्व प्रदेशा देख्ष ने निर्दलिय विधाया का लोड़ा पर तंच कसते हुए कहा कि मंत्री बनने की चहां में दो से तीन बार सूट भी सिलवा लिये थे जिसके पैसे भी अभी दरजी के बाकी है चतुरवेदी ने कॉंग्रस की पूर्व राष्ट्र अधरक्ष राखुल गांदी पर तंच कसा बोले राखुल जी फिर जैपूर आ गए च्छा गए और नया इतिहास बना गए मा वो मातरुका पर प्रशन खड़ा कर चले गए उनने कहा जिसमें मातरुतव नहीं वो मा नहीं हो सकती ऐसे में जिसमें हिंदुत्व नहीं वो हिंदू कैसे हो सकता है जिसमें इंसानियत नहीं वो इंसान कैसे हो सकता है भाजबा जिला अध्यक्ष नारायन पुरोहित ने राजी में बड़ी महंगाई और विधान सबा 2018 के चिनाव गोशना पत्र के वादों को पूरा नहीं करने पर कॉंग्रेस सरकार पर जब कर हला बोलने ते हुए कहा कि देश में 2014 को 19,000 गाउं में बिचली नहीं थी मोधी सरकार बनते ही 960 दिनों में बिचली पहुचा दी, मोधी सरकार ने 8 करोड लोगों को गैस कनेक्शन दे दिया, दूसरी तरफ कॉंग्रेस है, 10 दिन में गर्ज माफी का बादा किया, 3 साल में पूरन ही हुआ, महंगी बिचली से बिल में करंट आ रहा है, कॉंग्रेस ने भाजपा जिला मेरिया प्रभारी चिदाग रावल ने बताया कि इस अफसर पर जन आक्रोश रेली में पूर्व राज्यमंत्री ओटा राम दिवासी, विधायक समाराम गरासिया, जक्सी राम पोली, जिला प्रमुक अर्जन राम पुरोहित, पूर्व जिला प्रमुक पाय सुरेश सगरवंसी सभी ने एक के बात एक प्रदेश सरकार के विरोजम कर हुंकार भरते हुए, बढ़ती महंगाई, बिजली दर, पेट्रोल, महिला अत्याचार, बेरोजगारी से लेकर, विभिन मुद्दों पर घेरते हुए अपना आक्रोश दिखाया, इस अफसर पर प प्रतिनिती मोचय जिला अध्यक्ष, गोपाल, माली, जिला पददिकारी, मंडल अध्यक्ष, सहित, हजारों कारेकरता एवं आमचन उपसित थे, धरना कारेकरम के बाद में सभी कारेकरता राम जहरोखा मैदान से रैली के रूप में जिला कलेक्टर पहुँचे, जहां पर अतिरिक जिला कलेक्टर को ग्यापन सोपा, इस दोरान जिले भर के अनिक कारेकरता और पददिकारी प्रदर्शन के दोरान जिला मुख्याले पहुचे, अनिक जन प्रतिनिती और यूवा नेताओं ने भी दमखम दिखाया, कारेकरम की तयारियों को लेकर पार्टी कई दि झाल